वीआईपी पार्टी के संरक्षण Mukesh Sahani हमारे साथ हैं, हम उनसे बात करते हैं। सहनी जी, विधानसभा मंडल में लगातार विरोध चल रहा है, आपका क्या स्टैंड है? चमकी बुखार जो हुआ बिहार में, जो इतने बच्चे की मौत हुई, कौन जिम्मेदार है इसके लिए?
निश्चित तौर पे इसका सारा का सारा जवाबदेही राज्य सरकार का है और नीतीश कुमार जी का है और मंगल पांडे जी का है जो स्वास्थ्य मंत्री है। आ, मंगल पांडे जी स्वास्थ्य मंत्री बिहार के लिए बने हैं और आपको पता होगा कि वो झारखंड के प्रभारी है। बिहार में नहीं रहकर झारखंड में अपनी पार्टी को विस्तार करने में लगे हुए हैं, वहाँ पे सरकार बनाने के लिए लगे हुए थे और उसी जगह पे हमारे बिहार में मुजफ्फरपुर में पिछले दस साल पंद्रह साल से लगातार हमारे सैकड़ों बच्चे का मृत्यु होते आया है। तो इसके लिए सरकार को, और जब से ये हो रहा है हादसा तब से नीतीश जी का ही सरकार है, तो सरकार कभी एक्शन लिया नहीं और कहीं ना कहीं इतना बड़ा बड़ा घटना हो रहा तो इसको जवाबदेही सरकार को लेना पड़ेगा। एक तरफ आप देखिएगा दो लाख करोड़ का बजट है बिहार का, जिसमें चार परसेंट सिर्फ पैसा स्वास्थ्य पे खर्च हो रहा है। वही जगह देखिए कि दिल्ली में केजरीवाल का सरकार है जहाँ चौदह परसेंट स्वास्थ्य पे खर्च कर रहा है। तो कितना बड़ा फ़र्क है, कितना बड़ा फ़र्क है, कहाँ चार परसेंट और कहाँ चौदह परसेंट, जबकि उन दिल्ली सरकार का बजट साठ हज़ार करोड़ है और साठ हज़ार करोड़ में चौदह परसेंट वो स्वास्थ्य पे खर्च करते हैं, शिक्षा पे सत्ताईस परसेंट खर्च कर रहे हैं और बिहार सत्रह परसेंट कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं बिहार सरकार को जवाबदेही लेना पड़ेगा और मुख्यमंत्री जी को नैतिकता के आधार पे, जिस तरीके से पहले उन्होंने रेलवे मंत्रालय को नैतिकता के आधार पे दुर्घटना हुआ था तो उनको इस्तीफा उन्होंने दिया, केंद्र को सौंपा था, उसी तरीके से बिहार में भी उनको इस्तीफा सौंपना चाहिए। और ख़ास करके मंगल पांडे का तो उनको शर्म आना चाहिए कि इतना बड़ा हादसा होने के बाद भी, इतना विपक्ष मांगने के बावजूद भी वो अभी तक अड़े हैं कि उनको सत्ता में बने रहना है, जबकि उनको पावर में रहना है। तो कहीं ना कहीं ये लोग राजनीति कर रहे हैं, देश को और राज्य को चलाने का काम नहीं कर रहे। इसके लिए विपक्ष अगर आवाज़ उठा रहा है तो हम जनता की आवाज़ है, विपक्ष की हम तीसरी आंख है और हमारा फ़र्ज और कर्तव्य बनता है कि विपक्ष बनकर और जनता की बात को हम सदन में रखें।
उपेंद्र कुशवाहा जो महागठबंधन के हिस्सा हैं, वो सड़क पर आंदोलन कर रहे हैं नीतीश को हटाने को लेकर के, क्या Mukesh Sahani भी तैयार हैं सड़क पर उतरने के लिए?
निश्चित तौर पे हम लोग उतरे हैं, पूरा महागठबंधन के हम लोग भी पुतला उतला दहन किए, जितना हो सकता उतना हम लोगों ने काम किया और आगे भी हम लोग करने के लिए जा रहे हैं। पूरा डाटा निकाल रहे हैं, किस परिवार से कितने लोग मरे, किस जाति के लोग मरे, इस सारे चीज़ को हम लोग बहुत जल्दी लेके लोगों के बीच में आएंगे। और गठबंधन के तरफ से लोग निश्चित तौर पे हमेशा लगे हैं, संघर्ष कर रहे हैं और जो मांग कर रहे हैं वो उचित मांग है कि नीतीश जी को कुर्सी से मोह माया नहीं रखना चाहिए, बिहार के बारे में सोचना चाहिए। और नीति नैतिकता के आधार पे आप बताइए कि 2014 में सिर्फ वो चुनाव हार गए, बिहार में दो सीट हुआ, उस नैतिकता के आधार पर उन्होंने पार्टी से इस्तीफा दे दिए थे सीएम से। और अभी आप दो, मतलब आपके लिए सीट प्यारा था, आपके लिए कैंडिडेट जितना वो प्यारा था, आपके लिए यहाँ पे 300-400 बच्चे मर गए वो प्यारा नहीं नजर आ रहा है। आपने नैतिकता के आधार पे आप सीएम कुर्सी क्यों नहीं छोड़ रहे? एक समय आपको 5 गो सीट नहीं जीते तो आप कुर्सी छोड़ दिए, और आज आप सैकड़ों बच्चे मर गए और उसके लिए आपको कुर्सी त्यागने के लिए आपको मुंह में आ रहा है। तो कहीं ना कहीं सरकार यहाँ पे विफल है और हम लोग मजबूती से लड़ाई लड़े।
मतलब आप ये भी मानते हैं कि क्या अंतरात्मा जो है नीतीश कुमार की वो सो गई है? सही बात है, मर गया है।
सो नहीं गया, मर गया। हाँ, बंगाल के खाड़ी में जो तेजस्वी जी बोलते हैं ना, उधर जाके डूब मरा है।
हम्म।
अंदर आत्मा नीतीश जी के पास अंदर आत्मा है ही नहीं। अगर अंदर आत्मा रहता तो यही नीतीश कुमार 2014 में सिर्फ चुनाव में जीत नहीं हुआ तो इसलिए इस्तीफा दे दिए थे, और इस बार हमारे सैकड़ों बच्चा मरने के बाद भी उनके अंदर आत्मा जग नहीं रहा है और एक आवाज़ तक नहीं उठा रहा कि मंगल पांडे को इस्तीफा देना चाहिए। कम से कम मंगल स्वास्थ्य मंत्री को भी तो इस्तीफा लेना चाहिए।
अच्छा।
2014 में केंद्र के सरकार के तरफ से उस समय में वादा किया था 100 बेड का हम हॉस्पिटल बनाएंगे। 5 साल बीत गया और इस बार भी वो आए तो सिर्फ यही बोल के गए और उस पर भी कोई ठोस काम नहीं कर रहा। तो कहीं
अच्छा, तेजस्वी जो महागठबंधन के नेता हैं और नेता प्रतिपक्ष हैं वो गायब थे, इसको लेकर के विरोध काफ़ी, विरोधियों जो थे वो सवाल उठा रहे थे कि वो कहाँ गायब हो गए, उन्हें राजनीति से संन्यास लेना चाहिए।
देखिए, नहीं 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 नहीं
तो क्या कमज़ोर दिख रही थी आपको सदन के अंदर महागठबंधन?
नहीं नहीं देखिए, आरजेडी बहुत बड़ी पार्टी है, उनके सारे वर्कर, सारे पार्टी के पदाधिकारी आप निरंतर देखिएगा तो काम कर रहे थे। और तेजस्वी प्रसाद यादव जी का जहाँ रहा तो उसका निजी मामला है, उनका तबीयत खराब रहने के कारण, बैक में प्रॉब्लम रहने के कारण वो इलाज पे थे और अभी फ्री हो गए तो अभी आज सदन में भी पहुँचे हैं। तो ऐसे नहीं कि राजनीति से कोई संन्यास ले लेगा। हम लोग विपक्ष हैं और ख़ास करके जनता के तीसरी आंख है और हम जनता के बीच में जो कमी रहेगा वो हम लोग सरकार को हमेशा घेरते रहेंगे।
अच्छा, राहुल गांधी ने इस्तीफा दे दिया हार के बाद से, उन्हें प्रायश्चित करना था कि मैं हार गया इसलिए मैं इस्तीफा दे रहा हूँ। अब सवाल उठ रहा है क्या तेजस्वी भी अब इस्तीफा देना चाहिए, इस्तीफा देना चाहिए उनको हार की बात से?
नहीं देखिए, राहुल गांधी जी का कांग्रेस पार्टी नेशनल पार्टी है, उस पार्टी का एक अपना पॉलिसी है और उस पार्टी के पॉलिसी के तहत उन्होंने जो राहुल गांधी जी को जो लगा उचित वो उन्होंने किया है। अभी रहा कि हमारे आरजेडी क्षेत्रीय पार्टी है और इस्तीफा देने से हमारा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा, हमें मजबूती से काम करने करने की आवश्यकता है। हम एक बार गिर गए तो इसका मतलब नहीं कि बार बार गिरते रहेंगे, हमें उठने की आवश्यकता है, हम अपने पैर पे खड़ा होना चाहेंगे। तो आज तेजस्वी प्रसाद यादव अगर उसको लगता है कि हम लड़ाई लड़ सकते हैं और फिर से मजबूती से कर सकते हैं तो मतलब वो उसको डटे रहना चाहिए। और फिर पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष तो तेजस्वी प्रसाद यादव है नहीं, पार्टी के एक बड़े नेता हैं, तो उस लिहाज से और मजबूती से वो काम करेंगे और आगे पार्टी को बढ़ाएंगे।
अच्छा, आखिरी सवाल, विकासशील इंसान पार्टी आगे बिहार के लिए क्या सोच रहा है, कैसे संगठन की मजबूती के लिए काम कर रहा है?
संगठन पे जो हर पार्टी का एक जो सिस्टम है बूथ स्तर तक का काम करने का, वो आज हमारे बिहार में बूथ स्तर पे हम लोग काम कर रहे हैं। जनता के बीच में पहुंच रहे हैं, जनता के बीच में फ़र्क दिखा रहे हैं। एक, एक सरकार का आज भारत में बीजेपी अपने आप को कह रहे हैं कि हम बहुत बेहतर सरकार है, लेकिन हम कहते हैं कि भारत में सबसे बेहतर सरकार दिल्ली का केजरीवाल सरकार है। आप केजरीवाल सरकार के सामने में आप तुलना कीजिए, आपकी भारत में कोई भी ऐसे राज नहीं है कि केजरीवाल का तुम बराबरी कर सकता है। तो हम लोग जनता के बीच में जाएंगे। भारतीय जनता पार्टी आते बीच में लोगों को गुमराह करके जज वोट बैंक कलेक्ट कर लेते, लेकिन हम लोग बीच में जाएंगे और लोगों को जागरूक करेंगे कि अच्छे और बुरा का फ़र्क समझे, और इसके लिए निरंतर जो संगठन का काम होना चाहिए वो निरंतर चालू रहेगा।
जी धन्यवाद मुकेश सहनी जी। तो ये थे हमारे साथ वीआईपी पार्टी के संरक्षक मुकेश सहनी जी। ने साफ तौर पर कहा कि तेजस्वी यादव को इस्तीफा देने की ज़रूरत नहीं है और वही नीतीश कुमार को लेकर के उन्होंने कहा कि उनकी अंतरात्मा मर चुकी है। आप बने रहे LiveCities के साथ। कैमरा पर्सन गणेश के साथ मैं तनवीर आलम, LiveCities पटना।